तमाम ताजा तरीन खबरें जानने के लिए aawazindianews को सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ ही बेल आइकन को जरूर दबाएं।
आबू रोड से एक बड़ी खबर आ रही है। आबू रोड के रीको इंडस्ट्रियल एरिया क्षेत्र में आए दिन हो रही चोरियों के लिए Shri Ram marble and minerals Ambaji industrial area में रात बारह बजकर चालीस मिनट से एक बजकर तीस मिनट के अंतराल में फैक्ट्री घुसकर चोरों ने फैक्ट्री में लगी granite multi cutting machine O M single dressing cutter के वायर, कॉपर वायर एक सौ तिरपन मीटर के बलों की कटिंग कर चुरा कर ले गए। साथ में वाटर पंप एंड अन्य छोटी मशीनों की भी बहुमूल्य के बलों की भी चोरी की गई है। बलों की अनुमानित लागत पचासी हजार रुपए थी। फैक्ट्री में चोरी की वारदात होने के बाद फैक्ट्री मालिक श्रीराम मार्बल एंड मिनरल्स ने कार्रवाई करने के लिए ज्ञापन भी दिया, लेकिन पुलिस की नाकामियां साफ-साफ नजर आ रही है। पिछले एक वर्ष में साठ से सत्तर लाख की चोरियां हो पर कोई चोर पकड़ में नहीं आ रहा है। फैक्ट्री मालिकों ने कैमरे में कैद फोटो और वीडियो सुपुर्द कराने के बावजूद भी नाकामियां नजर आ रही है। इनका कहना है कि मार्बल आबू रोड एसोसिएशन के अध्यक्ष शांतिलाल पटेल ने ऐलान किया कि आज दस बजे सभी फैक्ट्री मालिक थाने के पास टेंट लगाकर धरना देंगे, जिसमें सभी मार्बल और ग्रेनाइट की प्रतिष्ठान बंद रखकर लेबरों के साथ फैक्ट्री मालिक धरना स्थल पर रहेंगे। अध्यक्ष शांतिलाल ने बताया कि पिछले एक वर्ष में लगभग साठ से सत्तर लाख रुपए की केवल चोरियां हो चुकी है, लेकिन रीको पुलिस द्वारा इन वारदातों का कोई खुलासा नहीं किया गया, जिसको विरोध में आज धरना प्रदर्शन करेंगे। इनका यह कहना है कि चोरी के लिए प्रयास तो निरंतर जारी है। मुझे आए अभी दो महीने ही हुए हैं, हम भी कह रहे हैं कि चोरी तो हुई है, नकार नहीं रहे। एक साल से प्रयास तो कर ही रहे। मेरे आने के बाद अस्सी चोर पकड़े गए। मैंने टीम बना दी है, सिर्फ केवल चोरी वाले चोर हाथ में नहीं आए हैं। हमारा प्रयास जारी है, जल्द ही गिरफ्तार होंगे।